कभी कभी ना छोटी छोटी मुश्किलें बड़ी आफत बन जाती हैं। ऐसे में हमें कोई ऐसा तरीका मिल जाए जिससे हमारा काम आसान हो जाए तो बड़ी राहत मिलती है। तो आज के इस वीडियो में मैं कुछ ऐसी ही टिप्स और ट्रिक्स लेके आई हूँ जो छोटी हैं मगर बड़े काम की हैं। आपको अच्छी लगे तो इस्तेमाल करके देखना, आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और एक कमेंट ज़रूर करना, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करता है। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली टिप है, जो इस तरह के पेन होते हैं, बच्चों के होते हैं, तो कैप है, पेन ख़राब हो जाता है तो हम कैप को वेस्ट समझ के फेंक देते हैं। हाँ जी, तो आज बहुत अच्छा यूज करेंगे हम इसको। कैप का आपको लेना है, डबल साइडेड टेप लेना है। हाँ जी, डबल साइडेड टेप लेके कट करके आपको ऐसे कैप के जिधर उसकी दूसरी साइड चिपका के ऐसे अपने हो कहीं किसी भी बॉल पर, दीवार पर जहाँ भी आपको लगे वहाँ ऐसे टांग देना है। और अपनी छोटी छोटी जो चाबियाँ होती हैं, कीज होती हैं, आपको ऐसे इसमें लटका देना है। तो बहुत बढ़िया हमारा की होल्डर तैयार होगा। आपकी स्कूटी की है, गाड़ी की है, तो आपको ऐसे लटका देना। तो देखो जो हमारी चीज़ वेस्ट थी जिसे हम फेंक रहे थे, कितना बढ़िया की होल्डर बना है। अच्छी लगी हो टिप तो लाइक करना। चलते हैं अगली टिप की ओर। जैसे तवा रोटी सेकने के बाद तवा गर्म रहता है काफ़ी टाइम तक, तो मिक्सी जार क्या होता है हम इस्तेमाल करते हैं, गीला होता है तो आप कुछ सेकंड इस पर रख के आप इसका पानी सुखा सकते हैं, वरना हम इसे बंद करके रख देते हैं साथ के साथ तो उसमें हो जाती है स्मेल बहुत ही गंदी और हमारा बहुत जल्दी जार ख़राब भी हो जाता है। तो आपको ऐसे ही कोई रिफाइंड ले लेना या ऑयल ले लेना, मस्टर्ड ऑयल हो या रिफाइंड जो भी हो, चिकनी सी लेके आपको जार में अंदर पूरे अपने उसके ब्लेड के पास आपको साइड में सारा लगा देना है। तो इससे आपको जो जार है वो ख़राब भी नहीं होगा और लंबा चलेगा और आपको स्मेल भी नहीं होगी और आपका जार ख़राब भी नहीं होगा। तो अब चलते हैं अगली टिप की ओर। जो ब्रेड होती है हर घर में इस्तेमाल होती है, बच्चे खाते हैं, बड़े खाते हैं, तो क्या होता है जैसे हमने दो चार ब्रेड खा ली तो पैकेट बच जाता है, ब्रेड बचती है, तो उसके बाद हम कैसे रखें इसको कि ये ब्रेड हमारी ख़राब ना हो, सॉफ्ट रहे और सूखे नहीं। तो इसके लिए आपको ऐसे घुमा देना है, जैसे मैंने घुमाया है ब्रेड के इस पैकेट को घुमा के ऊपर के जो छोर है उसको ऐसे ऐसे फोल्ड कर देना है। हाँ जी, उसको कैप की तरह पहना देना। देखो बढ़िया पैकेट तैयार हुआ, आपकी ब्रेड सूखेगी भी नहीं, लंबी चलेगी, सेफ रहेगी और सॉफ्ट रहेगी। लगी ना बढ़िया ट्रिक? अच्छी लगी हो तो लाइक करना और कमेंट में ज़रूर बताना। तो सिंक होता है, हम इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता है सिंक में जैसे दिन में तो हम ज़्यादातर यूज करते हैं, लेकिन रात को कई घंटे खाली रहता है, तो उसमें जो कॉकरोच होते हैं, छोटे छोटे कीड़े होते हैं, जो किंजाई होती है, जो कातर होती है, वो निकल के कई बार हमारे सिंक में से आ जाते हैं। तो आज मैं बताऊंगी बहुत बढ़िया ट्रिक कि यहाँ कीड़े जो कॉकरोच वगैरह है वो कुछ नहीं होंगे। तो आपको डाल देना टेलकम पाउडर, कोई भी हो जो आपके पास इस्तेमाल वेस्ट हो, जो एक्सपायर हो गया हो, या फिर कोई भी टेलकम पाउडर आपको डाल देना है। ऊपर से डालनी है थोड़ी सी हल्दी, हाँ जी थोड़ी सी हल्दी डालनी है, टेलकम पाउडर डालना है। इसकी खुशबू कीड़ों को अच्छी नहीं लगती, कीड़े बिल्कुल पास नहीं फटकेंगे, फ्रेगनेंस भी अच्छी आएगी और कीड़े हैं कॉकरोच वगैरह है वो बिल्कुल नहीं आएंगे। दो चार दिन में आप कर दो, कीड़े फास्ट फटकेंगे भी नहीं। ट्रिक अच्छी लगी हो तो लाइक करना और कमेंट में ज़रूर बताना कि आप मेरा वीडियो दुनिया के किस कोने से देखें, जिससे मुझे पता चल सके कि मेरा वीडियो कहाँ कहाँ तक जा रहा है। और कमेंट में जय श्री राम ज़रूर से लिखना। चलते हैं अगली टिप की तरफ। तो नमक होता है, ये एक टिप नहीं एक एडवाइस मान सकते हैं। नमक होता है, नमक में आपको डालनी है छः लौंग। हाँ जी, लौंग छः ही हो, काउंट में सिर्फ छः लौंग डालनी है, वो भी इस तरह की फूल वाली जो ऊपर लौंग के ऊपर ऐसे गोल सा रखा हुआ होता है, इस तरह की आपको छः लौंग डालनी है नमक की। मेरी यही एडवाइस है कि आप एक से दो डिब्बे नमक के कर लें, उनमें छः छः लौंग डाल के रख दें, इससे घर में बरकत आती है। हाँ जी, करके देखना, अच्छा आपको राहत मिलेगी। फिर इस तरह की जो लौकी होती है, काशी फल होता है, हम इस्तेमाल के बाद आधा इस्तेमाल होता है, आधा बच जाता है, तो ये काला पड़ जाता है, आगे से ख़राब हो जाता है। तो बहुत बढ़िया ट्रिक मैं बताती हूँ, इससे काला भी नहीं पड़ेगा और ऐसे ही सॉफ्ट रहेगा। इसके लिए आपको लेना है लेमन। हाँ जी, नींबू लेना है और नींबू लेके कटे हुए हिस्से पर आपको अच्छे से इसका जूस लगा देना, रगड़ देना है, ऐसे ही इसका जूस लगा देंगे। हाँ जी, लगा करके फिर आपको इसे लगा करके फिर फॉइल पेपर से कवर करके रख देना है। आपकी लौकी सेफ रहेगी, जैसी आपने काटी है ऐसी ही रहेगी, बिल्कुल सॉफ्ट और वाइट। अच्छी लगी हो ट्रिक तो लाइक करना। अब चलते हैं अपनी टिप की ओर। क्या होता है कि आलू हम एक साथ ख़रीद के ले आते हैं। हाँ जी, आलू ख़रीद के ले आते हैं एक साथ, तो दो किलो, ढाई किलो या पाँच किलो लाते हैं, तो क्या होता है आलू ख़राब होते आते हैं या फिर उगने से लग जाते हैं, बीच में जो फूट आते हैं या फिर ख़राब सड़ जाते हैं आलू। तो आज मैं बहुत बढ़िया ट्रिक बताऊंगी जिससे आपके आलू ख़राब भी नहीं होंगे। तो इसके लिए आपको लेना है लहसुन। हाँ, चाहे तो आप साबुत गांठ ही एक दो बीच में रख दें लहसुन, नहीं तो आप इस तरह तोड़ तोड़ के लहसुन को रख सकते हैं, इसमें रख दो तो आपके आलू कभी ख़राब नहीं होंगे। जो सड़ जाते हैं वो भी नहीं सड़ेंगे, आलू भी सेफ रहेंगे। और लहसुन चाहे तो पूरा गांठ भी रख सकते हैं या फिर तोड़ तोड़ के मेरी तरह ऐसे भी रख सकते हैं। हाँ जी, तो आपके आलू कभी ख़राब नहीं होंगे, बिल्कुल बढ़िया रहेंगे। टिप्स मेरी अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसे यूजफुल वीडियोज़ के लिए, और साथ में बेल आइकन को हिट कर देना और कमेंट में ज़रूर बताना और जय श्री राम लिखना। मिलती हूँ अगली वीडियो में। राधे राधे।